नमस्कार, सुप्रभात, जोहार। मैं याचना जायसवाल, आप देख रहे हैं news jharkhand. वक्त हो चुका है झारखंड की खबरों को जानने का, उनसे अपडेट होने का। चलिए जानते हैं झारखंड की 25 बड़ी खबरों को। 29 अप्रैल को कल्पना गांडे विधानसभा सीट से करेंगी नामांकन। झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना मुर्मू सोरेन 29 अप्रैल को गांडे सीट के लिए नामांकन दाखिल करेंगी। कल्पना सोरेन अब सक्रिय रूप से राजनीति का हिस्सा बन चुकी हैं। वह लगातार एक के बाद एक सभाओं को संबोधित कर रही हैं। रविवार को ही उन्होंने उलगुलान महारैली जैसी बड़ी सभा में हुंकार भरी थी। बता दें कि बीजेपी ने गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए दिलीप कुमार वर्मा को अपना प्रत्याशी बनाया है। गांडे उपचुनाव 20 मई को होना है। यह चुनाव काफी दिलचस्प होगा। बता दें कि हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी 31 जनवरी को हुई है। उनकी गिरफ्तारी के कुछ दिनों के बाद से ही कल्पना ने राजनीति ज्वाइन कर ली है और अब तक वह केंद्र की भाजपा सरकार के साथ आंख में आंख मिलाकर बात करती हैं। उन्होंने केंद्र की सत्तारूढ़ भाजपा को उखाड़ फेंकने का संकल्प हेमंत सोरेन की गिरफ्तारी के बाद से ही ले लिया है। झामुमो ने सरकार से की स्कूलों में ऑनलाइन क्लास शुरू कराने की मांग, कहा सिलेबस पूरा करने के साथ साथ जरूरी है बच्चों का स्वास्थ्य। झारखंड मुक्ति मोर्चा ने राज्य में हीटवेव और उच्चतम तापमान 46 डिग्री सेल्सियस तक पहुंच जाने का हवाला देते हुए सभी स्कूलों में ऑफलाइन कक्षाएं स्थगित कर ऑनलाइन क्लास शुरू करने की मांग सरकार से की है। झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि मौसम केंद्र का आकलन है कि आने वाले दिनों में प्रचंड गर्मी की संभावना है। ऐसे में सरकार को चाहिए कि वह सभी स्कूल में चलने वाली कक्षाएं स्थगित कर दें और क्लासरूम से टीचर ऑनलाइन पढ़ाई कराएं। झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि यह ठीक है कि सरकार ने गर्मी को देखते हुए स्कूल की टाइमिंग में परिवर्तन किया है। बच्चे स्कूल तो जाते हैं सुबह छह बजे, लेकिन स्कूल से लौटते समय दोपहर का बारह, साढ़े बारह बज जाता है। दूर दूर से बच्चे स्कूल जाते हैं, घंटों बच्चों को बस में रहना पड़ता है। यह ठीक नहीं है, उनका स्वास्थ्य खराब हो सकता है। ऐसे में पार्टी सरकार से मांग करती है कि स्कूल में ऑफलाइन कक्षाएं बंद की जाएं। सिंहभूम लोकसभा सीट से झामुमो प्रत्याशी जोभा मांझी आज करेंगी नामांकन। सीएम चंपई और बसंत सोरेन रहेंगे साथ। सिंहभूम लोकसभा क्षेत्र से इंडिया गठबंधन की साझा प्रत्याशी जोभा मांझी आज मंगलवार को जिला निर्वाचन पदाधिकारी के समक्ष नामांकन पर्चा दाखिल करेंगी। सोमवार को प्रत्याशी जोभा मांझी को पार्टी के केंद्रीय अध्यक्ष पूर्व मुख्यमंत्री शिबू सोरेन ने सिंबल प्रदान किया था। नामांकन कार्यक्रम को ऐतिहासिक बनाने के लिए झामुमो कांग्रेस और राजद की ओर से व्यापक तैयारी की गई है। जोभा मांझी के नामांकन में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन, झामुमो की स्टार प्रचारक पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना सोरेन और राज्य के पथ निर्माण मंत्री बसंत सोरेन साथ रहेंगे। नामांकन से पूर्व चाईबासा के खुटकट्टी मैदान में जनसभा आयोजित किया गया है, जिसे स्टार प्रचारकों के अलावा कोल्हान से पार्टी के विधायक मंत्री समेत गठबंधन दलों के नेतागण संबोधित करेंगे।
निशिकांत दुबे को प्रदीप यादव का करारा जवाब, कहा चुनाव जीता तो सेवा करूंगा, नहीं तो राजनीति से ले लूंगा संन्यास। लोकसभा चुनाव के दौरान गोड्डा सीट पर प्रत्याशियों के बीच जुबानी जंग तेज हो चुका है। एक तरफ बीजेपी उम्मीदवार निशिकांत दुबे ने अपने प्रतिद्वंदी प्रदीप यादव के खिलाफ चुनाव प्रचार नहीं करने का ऐलान कर दिया है, तो वहीं दूसरी तरफ कांग्रेस उम्मीदवार की ओर से भी उन्हें करारा जवाब दिया गया। गोड्डा लोकसभा सीट से कांग्रेस के प्रत्याशी प्रदीप यादव ने बहुत बड़ा ऐलान किया है। उन्होंने कहा कि यह चुनाव मेरा आखिरी चुनाव है, अगर लोकसभा चुनाव जीता तो जनता की सेवा करूंगा, नहीं तो राजनीति से संन्यास लेने का प्रयास करूंगा। विधानसभा चुनाव भी नहीं लड़ूंगा। प्रदीप यादव ने कहा कि पांच बार विधानसभा से जीत चुका हूं, विधानसभा में क्षेत्र की आवाज उठा चुका हूं, लोगों का आशीर्वाद ले चुका हूं, अब दिल्ली में लोगों की आवाज उठाऊंगा। प्रदीप यादव ने सभी कार्यकर्ता से कहा कि फालतू बातों पर ध्यान नहीं दीजिए। उन्होंने कहा निशिकांत दुबे क्या लिखते हैं उस पर नहीं जाना है। हम सभी घटक दल को एक साथ होकर देश को बचाने के लिए, संविधान को बचाने के लिए चुनाव लड़ना है। झारखंड बोर्ड इंटरमीडिएट रिजल्ट इस डेट तक हो सकता है घोषित, नतीजों के साथ आएगी topper list. Jharkhand academic council की ओर से दसवीं क्लास का रिजल्ट जारी होने के बाद अब स्टूडेंट्स को बारहवीं कक्षा का रिजल्ट घोषित किए जाने का इंतजार है, जो जल्द ही खत्म होने वाला है। रिपोर्ट्स के मुताबिक बोर्ड की ओर से झारखंड बोर्ड बारहवीं के नतीजे 30 अप्रैल तक घोषित कर दिए जाएंगे। रिजल्ट ऑनलाइन माध्यम से ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी किया जाएगा। नतीजे जारी होते ही छात्र वेबसाइट पर जाकर रोल नंबर दर्ज करके अपने परिणाम जांच सकेंगे। झारखंड बोर्ड की ओर से ट्वेल्थ क्लास का रिजल्ट प्रेस कॉन्फ्रेंस में घोषित किया जाएगा, जिसके बाद वेबसाइट पर लिंक एक्टिव हो जाएगा। इसके बाद छात्र JAC results dot com, jac dot jharkhand dot G O V dot in या झार results dot nic dot in पर जाकर नतीजे चेक कर सकेंगे। बंगाल ले जा रहे चौंतीस गोवंश को गिरिडीह पुलिस ने कराया मुक्त, चार तस्कर गिरफ्तार। जिले के बगोदर थाना पुलिस ने सोमवार को गुप्त सूचना के आधार पर गोवंश लोड गाड़ियों को जब्त किया और बछड़ा समेत करीब चौंतीस गोवंश को तस्करों से मुक्त कराया है। जब वाहनों में बाईस गोवंश और बारह बछड़े शामिल हैं। इस दौरान बगोदर थाना पुलिस ने चार तस्करों को गिरफ्तार कर पूछताछ में जुटी हुई है। इधर थाना प्रभारी सुखसागर सिंह की माने तो वाहनों में लोड गोवंश को बिहार से बंगाल पहुंचाया जा रहा था, लेकिन बंगाल में कहां पहुंचाया जाना था ये बंगाल की सीमा में प्रवेश के बाद गोवंश लोड गाड़ियों के चालकों को बताया जाता। इधर वाहनों में लोड गोवंश को मुक्त कराकर मधुबन गौशाला भेजा गया। झारखंड के बोकारो में खनन विभाग और बीएसएनएल की टीम पर हमला, कई चोटिल, अवैध बालू खनन रोकने पहुंचे थे अफसर। झारखंड के बोकारो जिले में बालू के अवैध खनन व कारोबार के विरुद्ध सोमवार की शाम पाँच बजे चलाए गए अभियान के दौरान सेक्टर ग्यारह अंतर्गत भतुआ बस्ती दामोदर नदी तट के पास माफियाओं के इशारे पर भीड़ ने जिला खनन विभाग और बोकारो स्टील प्लांट की टीम पर हमला बोल दिया। बालू माफियाओं के इशारे पर भीड़ ने टीम के कई सदस्यों के कपड़े फाड़ दिए और वाहनों की चाबी भी छीन ली। इस दौरान बीएसएनएल नगर सेवा विभाग लैंड एंड एसेट के महाप्रबंधक ए के सिंह को हल्की चोटें आई हैं। हमले में कई पत्रकारों के अलावा अन्य लोग भी चोटिल हुए। भीड़ ने एक होमगार्ड जवान का मोबाइल छीन लिया। कार्रवाई करने गई टीम के लोगों ने जहां तहां छिपकर खुद को सुरक्षित किया और जिला पुलिस को सूचना दी। सिटी डीएसपी आलोक रंजन ने तुरंत पुलिस बल भेजा। इसके बाद टीम के सदस्यों को वहां से निकाला गया। बताया जाता है कि खनन विभाग और बीएसएनएल की टीम ने पहले अवैध खनन रोकने की कोशिश की थी। टीम को देख पचास से अधिक ट्रैक्टर ड्राइवर भाग निकले थे। इस दौरान टीम ने पांच ट्रैक्टरों की चाबी जब्त कर ली। यह देख वहां बड़ी संख्या में लोग जुट गए, जो बाद में हमलावर हो गए। हेमंत सोरेन की जमानत पर सुनवाई आज, हाईकोर्ट में जवाब दाखिल करेगी ईडी। रांची के बड़गाई अंचल की आठ दशमलव आठ छह एकड़ जमीन घोटाले के आरोपित पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की जमानत याचिका पर मंगलवार को सुनवाई होगी। ईडी के विशेष न्यायाधीश राजीव रंजन की अदालत में यह मामला सुनवाई के लिए सूचीबद्ध है। 16 अप्रैल को सुनवाई के दौरान ईडी की ओर से मामले में जवाब दाखिल करने के लिए समय की मांग की गई थी। अदालत में ईडी के आग्रह को स्वीकार करते हुए अगली सुनवाई 23 अप्रैल को निर्धारित की गई थी। हेमंत सोरेन ने जमानत की गुहार लगाते हुए याचिका दाखिल की है। याचिका में स्वयं को निर्दोष बताते हुए उन्होंने जमानत की सुविधा प्रदान करने की मांग की है। झारखंड में नॉमिनेशन की धीमी रफ्तार, पांच दिन में महज पंद्रह नामांकन, अब तीन दिन है शेष। राज्य में तेरह मई को होने वाले चुनाव के लिए चल रही नामांकन प्रक्रिया बेहद ही धीमी है। हालत यह है कि पाँच दिनों में मात्र पंद्रह नामांकन पत्र दाखिल किए गए हैं, जबकि नामांकन के लिए अब महज तीन दिन ही शेष है। उम्मीद की जा रही है कि नामांकन की आखिरी तारीख 25 अप्रैल तक कुछ और नॉमिनेशन होंगे। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार ने जानकारी देते हुए कहा कि चार सीटों पर चल रहे नामांकन दाखिल करने की प्रक्रिया के तहत 18 से 22 अप्रैल तक 15 नामांकन पर्चा भरा गया है। दाखिल नामांकन पर्चा की जानकारी देते हुए मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी ने कहा कि खूंटी में तीन, सिंहभूम में सात और लोहरदगा में चार और पलामू में एक नॉमिनेशन हुआ है। चुनाव आयोग के आंकड़ों के मुताबिक सबसे कम पलामू में अब तक मात्र एक नामांकन दाखिल किए गए हैं, जबकि सर्वाधिक सिंहभूम में सात नामांकन पर्चा भरा जा चुका है। अंबाटाड़ साड़ी में कलश यात्रा के साथ पांच दिवसीय महायज्ञ शुरू। रामगढ़ जिला के अंबाटाड़ साड़ी में श्री श्री एक हजार आठ पंच दिवसीय महालक्ष्मी नारायण यज्ञ शाह हनुमंत प्राण प्रतिष्ठा सोमवार को भव्य कलश यात्रा के साथ प्रारंभ हो गया। कलश यात्रा में मुख्य अतिथि के रूप में आजसू के केंद्रीय महासचिव तिवारी महतो, पार्टी के रामगढ़ जिला उपाध्यक्ष जयकिशोर महतो समेत अन्य गणमान्य लोग मौजूद रहे। इस मौके पर समिति के सदस्यों ने अतिथियों को अंग वस्त्र देकर सम्मानित किया। बाद में यज्ञशाला मंडप परिसर से गाजे बाजे के साथ भव्य कलश यात्रा निकाली गई, जिसमें दो सौ इक्यावन कलशधारियों के साथ बड़ी संख्या में श्रद्धालु शामिल हुए। कलश यात्रा गांव का नगर भ्रमण कर प्राचीन शिव मंदिर टूटी झरना पहुंची, जहां से इस क्षेत्र के सभी धार्मिक अनुष्ठान संपन्न होते हैं। वहां से जल उठाकर नाचते गाते हुए श्रद्धालु यज्ञ मंडप तक पहुंचे। खास बात यह रही कि इस दौरान श्रद्धालुओं पर मौसम भी मेहरबान रहा। दिन भर बादल छाए रहे, जिससे लोगों को चिलचिलाती गर्मी से राहत मिली।
पति को जान से मारने की धमकी देकर महिला से जबरन दुष्कर्म करने वाला आरोपी गिरफ्तार। देवघर पुलिस ने पति को जान से मारने की धमकी देकर महिला के साथ जबरन दुष्कर्म करने वाले आरोपी को गिरफ्तार किया है। आरोपी दुष्कर्म के दौरान महिला का वीडियो बनाकर बार बार दुष्कर्म की घटना को अंजाम दे रहा था। महिला के विरोध करने पर वीडियो वायरल करने की धमकी देता था। देवघर एसपी राकेश रंजन को मिली गुप्त सूचना पर साइबर थाना पुलिस ने कुंडा थाना क्षेत्र के हथगढ़ गाँव स्थित एक निर्माणाधीन मकान से दुमका जिले के तालझारी थाना क्षेत्र स्थित लोरी घाघर निवासी आरोपी रमेश मंडल को गिरफ्तार किया है। पुलिस आरोपी के पास से घटना में प्रयुक्त मोबाइल बरामद किया। पुलिस के अनुसार देवघर साइबर थाना में दर्ज IT act के तहत पीड़ित के आवेदन के आधार पर नामजद प्राथमिकी दर्ज कराई गई थी। आरोपी पीड़ित से मोबाइल के माध्यम से संपर्क कर उनके एवं उनके पति को जान से मारने की धमकी दिया था। इसके बाद आरोपी रिखिया थाना क्षेत्र के बंधा स्थित अपने किराए के मकान पीड़ित को बुलाकर जबरन अवैध संबंध बनाया। इस दौरान वीडियो बनाकर वायरल करने की धमकी देकर बराबर अवैध संबंध बनाता था। पीड़ित के विरोध करने पर अवैध संबंध का वीडियो वायरल करने की धमकी देता था। मामला दर्ज होने के बाद से आरोपी फरार हो गया। देवघर एसपी मामले की समीक्षा कर इसकी गंभीरता को देखते हुए साइबर डीएसपी के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया। उक्त टीम कार्रवाई कर तकनीकी अनुसंधान एवं साक्ष्य के आधार पर कुंडा थाना के हथगढ़ गांव स्थित एक निर्माणाधीन मकान से रमेश मंडल को गिरफ्तार किया। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने झारखंड की पूर्णिमा महतो व चामी मुर्मू को पद्मश्री से किया सम्मानित। रांची राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू ने झारखंड के जमशेदपुर की पूर्णिमा महतो व सरायकेला की चामी मुर्मू को नई दिल्ली में आयोजित समारोह में पद्मश्री से सम्मानित किया। पूर्णिमा महतो राष्ट्रीय तीरंदाजी कोच हैं, प्रतिष्ठित द्रोणाचार्य पुरस्कार से भी पुरस्कृत हैं। चामी मुर्मू को लेडी टार्जन कहा जाता है। वे 30 लाख से अधिक पेड़ लगा चुकी हैं। पद्मश्री पूर्णिमा महतो का जन्म 15 अगस्त 1976 को झारखंड के पूर्वी सिंहभूम जिले के जमशेदपुर में हुआ। उनकी तीरंदाजी यात्रा टाटा अकादमी से जुड़े एक संस्थान में प्रशिक्षण सत्र के साथ 10 वर्ष की उम्र में शुरू हुई थी। उस समय उनके पास घर में बना तीर धनुष था। उन्हें परिवार का पूरा सहयोग मिला। पश्चिमी सिंहभूम के बंदगांव में पुलिस की छापेमारी, करोड़ों का अवैध अफीम बरामद। पश्चिमी सिंहभूम पुलिस ने अफीम तस्करी के खिलाफ बड़ी कार्रवाई की है। बंदगांव थाना क्षेत्र अंतर्गत बरजो गांव में पुलिस ने छापेमारी कर बानवे बोरा डोडा अफीम का फल बरामद किया है। बरामद डोडा की कीमत तीन करोड़ चौबीस लाख तीस हजार रुपए आंकी गई है। हालांकि मौके से किसी की गिरफ्तारी नहीं हो पाई। इस कार्रवाई की पुष्टि पश्चिमी सिंहभूम के एसपी आशुतोष शेखर ने की है। उन्होंने बताया कि 20 अप्रैल की रात्रि में गुप्त सूचना मिली थी कि बंदगांव थाना क्षेत्र में तस्करी करने के उद्देश्य से अवैध डोडा को इकट्ठा कर रखा गया है। एसपी ने कहा कि उक्त सूचना के सत्यापन एवं आवश्यक कार्रवाई के लिए चक्रधरपुर एसडीपीओ के नेतृत्व में एक टीम गठित कर 20 अप्रैल की रात्रि सशस्त्र बलों के सहयोग से बंदगांव थाना क्षेत्र के बरजो गांव में छापेमारी की गई, जिसमें पुलिस को यह सफलता मिली है।
बिशुनपुर से झामुमो विधायक चमरा लिंडा ने निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में खरीदा पर्चा। बिशुनपुर से झामुमो विधायक चमरा लिंडा ने निर्दलीय उम्मीदवार के रूप में पर्चा खरीदा है। इससे साफ हो गया है कि चमरा लिंडा लोहरदगा संसदीय सीट से अपनी ताल ठोकने के लिए पूरी तरह तैयारी में है। गौरतलब है कि लोहरदगा सीट पर कांग्रेस और बीजेपी दोनों ही पार्टियों ने अपने अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी है। कांग्रेस ने लोहरदगा से सुखदेव भगत को उम्मीदवार बनाया है, वहीं बीजेपी ने समीर उरांव पर दाव खेला है। अब चमरा लिंडा की एंट्री ने यहां मुकाबला त्रिकोणीय बना दिया है। गौरतलब है कि लोहरदगा सीट के लिए झामुमो पहले से अड़ा हुआ था, इसके बावजूद भी कांग्रेस ने अपना प्रत्याशी मैदान में उतार दिया है। झामुमो के केंद्रीय महासचिव सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि कांग्रेस ने प्रत्याशी घोषित कर दिया है तो जीत की गारंटी भी ले। होटल संचालक गांजा के साथ गिरफ्तार, कोवाली इलाके में पुलिस ने की कार्रवाई, एक दशमलव छह चार किलो गांजा बरामद किया। जमशेदपुर से सटे कोवाली थाना अंतर्गत बालीडीपा गांव स्थित एक होटल में गांजा की खरीद बिक्री कर रहे सुकू महाकुड़ को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। पुलिस ने सुकू के पास से कुल एक दशमलव छह चार किलो गांजा बरामद किया। ग्रामीण एसपी ऋषभ गर्ग ने बताया कि पुलिस को गुप्त सूचना मिली थी कि कोवाली थाना अंतर्गत बालीडीपा गांव के एक होटल में गांजा की खरीद बिक्री हो रही है। सूचना पर पुलिस ने छापेमारी की और सुकू महाकुड़ को गिरफ्तार कर लिया। सुकू के पास से पुलिस ने एक दशमलव छह चार किलो गांजा बरामद किया है, जिसकी बाजार में कीमत पचास हजार रुपए है। ग्रामीण एसपी ने बताया कि पूछताछ में गांजा के तस्कर के बारे में पता चला है, जिसकी गिरफ्तारी के लिए छापेमारी की जा रही है। उन्होंने बताया कि आचार संहिता को लेकर पुलिस लगातार छापेमारी कर रही है। अब तक ग्रामीण क्षेत्र से 40 लाख नकद और 10-12 लाख की शराब को जब्त किया गया है। स्कूटी को कार ने मारी टक्कर, एक की मौत। शादी समारोह से लौट रहे पति पत्नी आमने सामने हुई टक्कर, पति की मौत। गिरिडीह के जमुआ थाना क्षेत्र में सोमवार को हुए दर्दनाक सड़क हादसे में एक व्यक्ति की मौत हो गई, वहीं महिला गंभीर रूप से जख्मी है। मृतक नगर थाना क्षेत्र के भंडारीडीह निवासी विनोद चौधरी हैं, जबकि घायल मृतक की पत्नी मीरा देवी है। मृतक और घायल दोनों पति पत्नी हैं। घटना की सूचना पर जमुआ थाना पुलिस मौके पर पहुंची और चार पहिया वाहन और स्कूटी को कब्जे में ले लिया। वहीं पुलिस द्वारा शव को पोस्टमार्टम के लिए गिरिडीह सदर अस्पताल भेज दिया गया। मृतक के भाई गुड्डू चौधरी ने बताया कि उसके भैया भाभी स्कूटी से शादी समारोह में शामिल होकर वापस घर लौट रहे थे। इसी दौरान जमुआ सुबह करीब साढ़े छह बजे एक चार पहिया वाहन ने स्कूटी में जोरदार टक्कर मार दी। घटना में उसके भैया की मौत हो गई, जबकि घायल भाभी का इलाज कोर्ट रोड स्थित नवजीवन नर्सिंग होम में चल रहा है। घटना के बाद परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। पीजी सेमेस्टर वन के लिए परीक्षा फॉर्म भरने की तिथि तय। रांची विश्वविद्यालय प्रशासन ने MA, MSc, MCom semester one, CBCS regular व वोकेशनल सत्र 2023-25 के विद्यार्थियों के लिए फॉर्म भरने की तिथि तय कर दी है। विद्यार्थी बिना विलंब शुल्क के फॉर्म 25 अप्रैल से 3 मई 2024 तक फॉर्म भर सकते हैं।
जबकि विलंब शुल्क चार सौ रुपए के साथ फॉर्म चार से आठ मई 2024 तक भरे जाएंगे। इसके बाद विलंब शुल्क चार सौ रुपए व प्रतिदिन सौ रुपए दंड के साथ दस मई 2024 तक फॉर्म भरे जाएंगे। रेगुलर विद्यार्थियों को फॉर्म के साथ परीक्षा शुल्क चार सौ रुपये, लोकल लेवी साढ़े तीन सौ रुपये, मार्कशीट शुल्क पचास रुपये, प्रैक्टिकल शुल्क सौ रुपये भी जमा करने होंगे। जबकि एमबीए व एमसीए विद्यार्थियों को परीक्षा शुल्क नौ सौ पचास रुपये तथा दोनों के लिए प्रोसेसिंग शुल्क सौ रुपये जमा करने होंगे। अज्ञात व्यक्ति का शव बरामद, इलाके में मिले तीन अज्ञात शव, हत्या की आशंका, क्षेत्र में फैली सनसनी। बोकारो पुलिस ने सेक्टर चार थाना क्षेत्र के सेक्टर फाइव स्थित पेट्रोल पंप के पीछे से छत विछत स्थिति में एक अज्ञात व्यक्ति का शव बरामद किया है। मौके पर पहुंची पुलिस ने शव को अपने कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। इस बाबत जानकारी देते हुए सेक्टर चार के थाना प्रभारी आर एन राणा ने बताया कि शव देखने से प्रतीत होता है कि इसकी हत्या कुछ दिन पूर्व की गई होगी एवं शव को यहां छुपा दिया गया होगा। उन्होंने कहा कि पेट्रोल पंप के समीप गैरेज के पीछे जंगल में शव फेंके जाने की सूचना मिली थी, जिसका सत्यापन करने पर जंगल से शव मिला। पुलिस अब मामले की तहकीकात में जुट गई है। लैंड स्कैम, अमित अग्रवाल के डिस्चार्ज पिटीशन खारिज। बरियातू स्थित सेना की चार दशमलव पाँच पाँच एकड़ जमीन गड़बड़ी मामले में आरोपी अमित कुमार अग्रवाल के डिस्चार्ज पिटीशन ईडी के विशेष न्यायाधीश की कोर्ट ने खारिज कर दी है। पूर्व में दोनों पक्षों की ओर से बहस पूरी होने के बाद ईडी की विशेष अदालत ने मामले में फैसला सुरक्षित रख लिया था। इससे पूर्व मामले के दो अन्य आरोपी दिलीप घोष एवं भानु प्रताप प्रसाद की डिस्चार्ज पिटीशन ईडी कोर्ट खारिज कर चुकी है। अब मामले में अमित अग्रवाल एवं अन्य आरोपियों पर आरोप गठन होना है। दरअसल मूल दस्तावेज से छेड़छाड़ कर फर्जी दस्तावेज के आधार पर सेना की जमीन की खरीद बिक्री में सहयोग करने का इन पर आरोप है। इस मामले में निलंबित आईएएस छवि रंजन, निलंबित उप राजस्व भानु प्रताप प्रसाद समेत दस आरोपियों के खिलाफ आरोप पत्र दाखिल हो चुका है। जेएमएम नेताओं के पास कहने को कुछ नहीं, बस दबंगई की राजनीति करते हैं। नामांकन के बाद बोली बीजेपी प्रत्याशी गीता कोड़ा। चाईबासा से एनडीए की तरफ से बीजेपी प्रत्याशी गीता कोड़ा ने पर्चा दाखिल कर दिया है। पर्चा दाखिल करने के बाद गीता कोड़ा ने कहा कि चुनाव में नामांकन काफी अहम होता है। लोग प्रचंड गर्मी में आए और पदयात्रा की, इसके लिए शुक्रिया। यह जोश और उत्साह पूरे संसदीय क्षेत्र में बना रहे। ये लड़ाई नीति और नियति के साथ है। प्रतिद्वंदी के पास नीति और सिद्धांत नहीं है। जेएमएम ने छल किया है, भोली जनता को ठगा है। जिस विश्वास और उम्मीद के साथ प्रदेश में सरकार बनी, उसे गर्त में धकेल दिया। भूख, बेरोजगारी और अशिक्षा है। केंद्र की योजनाओं बार बैरिकेडिंग की जा रही है। इसके बाद जेएमएम नेता घड़ियालू आंसू बहा रहे हैं। झारखंड के लिए विजन नहीं है। वाजपेयी ने झारखंड बनाया, लेकिन ये लोग दंभ करते हैं कि हमने किया। झारखंड में तकरीबन पैंतीस हजार बच्चे ड्रॉप आउट हैं। टीचर की बहाली नहीं हुई, पलायन हो रहा है। युवा दूसरे प्रदेश में हैं और बुजुर्ग गांव में अकेले हैं। नेता दावा करते हैं कि हम उन्हें हेलीकॉप्टर से मंगाएंगे। मजदूरों के लिए क्या किया? जेएमएम नेताओं के पास कहने को कुछ नहीं तो दबंगई की राजनीति करते हैं। नब्बे का दशक नहीं है, मोदी राज है। लोग पाँच साल का हिसाब मांगते हैं तो डराया जाता है। जेएमएम कार्यकर्ता गांव में लोगों को डरा रहे हैं।
इकतीस हजार मंदिरों में हनुमान चालीसा का सामूहिक पाठ कराएगी विश्व हिंदू परिषद। विश्व हिंदू परिषद ने घोषणा की है कि 23 अप्रैल चैत्र पूर्णिमा के दिन इकतीस हजार मंदिरों और घरों में हनुमान चालीसा का सामूहिक पाठ किया जाएगा। इस बाबत सोमवार को होटल ग्रीन एकर्स में प्रेस वार्ता आयोजित की गई। इसमें हनुमान जन्मोत्सव पर आयोजित होने वाले कार्यक्रमों की जानकारी दी गई। विश्व हिंदू परिषद के झारखंड प्रांत अध्यक्ष चंद्रकांत रायपत ने बताया, पूरे प्रांत में रामनवमी का त्यौहार शांतिपूर्वक संपन्न हुआ। साथ ही विश्व हिंदू परिषद का केंद्रीय कार्यक्रम रामोत्सव 9 अप्रैल से प्रांत के सभी जिलों के प्रखंडों एवं पंचायतों में आयोजित किए गए। कहा कि रामोत्सव के बाद आज चैत्र पूर्णिमा के दिन हनुमान जन्मोत्सव विहिप के द्वारा पूरे प्रांत में मनाया जाएगा। इस आयोजन में अन्य वैचारिक संगठन भी अपने अपने स्तर से हनुमान जन्मोत्सव की तैयारी कर रहे हैं। इस वर्ष विशेष आयोजन की तैयारी पूरे प्रांत में की जा रही है। प्रांत मंत्री मिथिलेश्वर मिश्र ने बताया कि प्रांत के लगभग इकतीस हजार स्थान पर मंदिर एवं घरों में हनुमान चालीसा का सामूहिक पाठ किया जाएगा। साहिबगंज में अंतर्राज्यीय बाइक चोर गिरोह का खुलासा, सरगना अर्जुन सिंह समेत दो अरेस्ट, तीन बाइक जब्त। झारखंड के साहिबगंज पुलिस ने सोमवार को अंतर्राज्यीय बाइक चोर गिरोह का खुलासा किया। सरगना अर्जुन सिंह उर्फ देवा सिंह को गिरफ्तार कर लिया गया है। बाइक चोरी के मामले में राजमहल पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। गुप्त सूचना के आधार पर एसडीपीओ के निर्देशानुसार राजमहल पुलिस ने थाना क्षेत्र के मंगलहाट में चोरी की बाइक बिक्री करने पर पहुंचे अर्जुन सिंह को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। उसकी बाइक की जांच की गई तो कोई कागजात नहीं थे। इस आशय की जानकारी एसडीपीओ कार्यालय में एसडीपीओ विमलेश कुमार त्रिपाठी ने दी। एसडीपीओ विमलेश कुमार त्रिपाठी ने कहा कि गिरफ्तार किए गए अर्जुन सिंह झारखंड एवं बिहार में अंतर्राज्यीय गिरोह संचालित करता है। गिरफ्तार युवक की निशानदेही पर राजमहल पुलिस की छापेमारी दल ने गोड्डा जिले के मेहरमा थाना क्षेत्र में छापेमारी कर शेख अंसारी नामक व्यक्ति को कस्बा दूधी चक से गिरफ्तार किया है। थाना प्रभारी गुलाम सरवर के बयान पर मामले में प्राथमिकी दर्ज की गई है। पूर्व जज पर फायरिंग मामले में गैंगस्टर अखिलेश सिंह बरी, सबूतों के अभाव में कोर्ट ने आरोपों से किया मुक्त। पूर्व जज आरपी रवि पर फायरिंग के मामले में जमशेदपुर सिविल कोर्ट ने अपना फैसला सुनाया। इस मामले में एडीजे आनंद मणि त्रिपाठी की कोर्ट ने इस मामले में बनाए गए गैंगस्टर अखिलेश सिंह को साक्ष्य के अभाव में दिया है। जमशेदपुर व्यवहार न्यायालय के साक्षी थाना क्षेत्र में पूर्व जज आरपी रवि पर फायरिंग के मामले में अपना फैसला सुनाया। एडीजे आनंद मणि त्रिपाठी की कोर्ट ने साक्ष्य के अभाव में दुमका जेल में बंद गैंगस्टर अखिलेश सिंह को फायरिंग के मामले से बरी कर दिया है। दुमका जेल से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए अखिलेश सिंह की पेशी हुई। बता दें कि पूर्व जज आरपी रवि पर फायरिंग मामले में आरोपी मनोरंजन सिंह लल्लू, बंटी जायसवाल और रितेश राय के खिलाफ अदालत में मामला अलग से चल रहा है। इस मामले को लेकर अखिलेश सिंह के अधिवक्ता विद्या सिंह ने बताया कि पूर्व जज आरपी रवि पर फायरिंग मामले में अखिलेश सिंह का नाम था, लेकिन पुलिस अनुसंधान में अखिलेश सिंह घटना स्थल पर नहीं था, इसलिए साक्ष्य के अभाव में कोर्ट ने इस गोलीकांड में अखिलेश सिंह को बरी कर दिया है। उन्होंने बताया कि अखिलेश सिंह को जमशेदपुर जेल से दुमका जेल में शिफ्ट किया गया है। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उनकी पेशी की गई।
लोकसभा चुनाव में जीत की रणनीति बनाने में जुटी कांग्रेस, प्रदेश प्रभारी के साथ कांग्रेसी मंत्रियों की हुई बैठक। आवास पर बैठक की गई। प्रदेश अध्यक्ष राजेश ठाकुर की अध्यक्षता और झारखंड कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर की उपस्थिति में हुई इस बैठक में कांग्रेस विधायक दल के नेता आलमगीर आलम, राज्य के वित्त मंत्री रामेश्वर उरांव, कृषि मंत्री बादल पत्रलेख, स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता शामिल हुए। मीटिंग के दौरान कुछ देर के लिए पेयजल एवं स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर और श्रम मंत्री सत्यानंद भोक्ता भी शामिल हुए। बैठक के बाद झारखंड प्रदेश कांग्रेस प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने कहा कि लोकसभा चुनाव को लेकर कई अहम बिंदुओं पर बातचीत हुई है। प्रत्याशियों के नामांकन को लेकर भी चर्चा की गई है। एक सवाल के जवाब में गुलाम अहमद मीर ने कहा कि टिकट बंटवारे को लेकर कुछ नाराजगी जरूर सामने आई है, लेकिन यह आलाकमान का फैसला है। चुनावी समीकरण और अन्य पहलुओं को देखकर टिकट देना और टिकट बदलने का निर्णय आलाकमान के द्वारा लिया जाता है। डेढ़ किलो गांजा के साथ युवक गिरफ्तार, भेजा गया जेल। जमशेदपुर के कोवाली थाना पुलिस ने अवैध गांजा बेचते तस्कर को गिरफ्तार कर न्यायिक हिरासत में भेज दिया। पुलिस की गिरफ्त में आए तस्कर का नाम सुकू महाकुड़ है। सुकू के पास से एक दशमलव छह चार किलो गांजा और एक मोबाइल फोन बरामद किया गया है। इस संबंध में जानकारी देते हुए ग्रामीण एसपी ऋषभ गर्ग ने बताया कि एसएसपी को गुप्त सूचना मिली थी कि कोवाली थाना अंतर्गत बाली डीपा गांव स्थित हाट टोला के पास ओम प्रधान होटल में सुकू महाकुड़ द्वारा बड़े पैमाने पर अवैध गांजा की खरीद बिक्री किया जा रहा है। सूचना मिलते ही एसएसपी द्वारा मुसाबीन डीएसपी के नेतृत्व में एक टीम का गठन करते हुए छापेमारी का निर्देश दिया गया। टीम ने ओम प्रधान होटल में छापेमारी की, जहां से एक दशमलव छह चार किलो अवैध गांजा बरामद किया गया। ऐसे कई टिकट कांग्रेस और राहुल गांधी के लिए कुर्बान, उम्मीदवारी खत्म होने पर और क्या बोली दीपिका पांडे। गोड्डा लोकसभा सीट से टिकट कटने पर कांग्रेस प्रत्याशी दीपिका पांडे सिंह ने अपनी प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने सोशल मीडिया एक्स पर एक पोस्ट जारी कर कहा कि ऐसे कई टिकट कांग्रेस और राहुल गांधी के लिए कुर्बान कर सकती हूं। आगे उन्होंने कहा, केंद्रीय नेतृत्व के निर्णय का सम्मान करते हुए आगे भी पार्टी के समर्पित सिपाही का कर्तव्य निभाते हुए चलना है। दीपिका ने कहा, गोड्डा की जनता ने पिछले तीन चार दिनों में जो स्नेह और भरोसा बरसाया वो मैं कभी नहीं भूल सकती। ये मेरे लिए यादगार भरा क्षण रहा। पलामू में राजधानी बिल्डिंग में लगी आग, पाँच घंटे की मेहनत के बाद आग पर पाया गया काबू, चार करोड़ से अधिक का नुकसान। सोमवार की दोपहर राजधानी बिल्डिंग में ढाई बजे आग लगने के बाद शाम तक बाजार का बड़ा हिस्सा धुएं से भरा रहा। बिल्डिंग के दुकान और ऑफिस में बैठे लोग जान बचाकर भागे। दुकानदार आग बुझाने तक अपने सामान को लेकर चिंतित रहे। फायर ब्रिगेड, पुलिस और स्थानीय लोगों की मशक्कत के बाद पाँच घंटे का समय आग पर काबू पाने में लग गया। आग का कारण शॉर्ट सर्किट माना जा रहा है। राजधानी बिल्डिंग के पीछे के हिस्से में कपड़ा का गोदाम है। इसी गोदाम से आग की लपटें शुरू होने का अनुमान लगाया जा रहा है। आग से गोविंद सावड़िया को चार करोड़ के नुकसान का अंदेशा है। बिल्डिंग की सीढ़ी पर धुआं भर जाने के कारण रेस्क्यू टीम को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा।
कांग्रेस जेएमएम भ्रष्टाचार में सहोदर भाई है। बीजेपी के शासनकाल में 10 साल में जो हुआ वह 70 साल में नहीं हुआ था। कल गीता कोड़ा के नामांकन कार्यक्रम में सिंहभूम पहुंचे बाबूलाल मरांडी ने कहा कि आज सब लोगों ने जो नारा दोहराया है, अब की बार 400 पार के लिए सिंहभूम सीट का जीतना जरूरी है। झारखंड में चुनाव का शंखनाद हुआ, इस बार 14 सीट जीतना है ताकि मोदी तीसरी बार पीएम बनेंगे। बीजेपी मोदी के नेतृत्व में 10 साल शानदार काम किया है, काम की बदौलत वोट मांग रही है। गरीब, किसान, महिला, मजदूर सबके लिए काम हुआ, यही हमारा नारा है। सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास। दस साल में जाति, धर्म और संप्रदाय से ऊपर उठकर काम हुआ। दस साल में जो हुआ वो सत्तर साल में नहीं हुआ। झारखंड राज्य बीजेपी की देन है। वर्षों की लड़ाई थी, आज़ादी के बाद से ही संघर्ष शुरू हुआ, लेकिन कांग्रेस ने यहाँ की जनता की भावना का सम्मान नहीं किया। खरीद बिक्री होती रही, लेकिन राज्य नहीं बनी। बीजेपी ने सरकार बनने पर अलग राज्य गठन का वादा किया, एक साल में वादा पूरा किया।